नमस्कार सभी को। शिक्षक साथियों की एक समस्या जिसमें हम बच्चों के आधार कार्ड को लेकर के अक्सर परेशान होते हैं। अभी रिसीविंग से कैसे आधार कार्ड को डाउनलोड करना है, कैसे हम आधार कार्ड की सही जानकारी प्राप्त करें, उसमें जन्मतिथि क्या है, बच्चे के नाम की सही स्पेलिंग क्या है, dbt में बच्चे का आधार सत्यापन और गार्जियन के आधार सत्यापन के लिए बहुत आवश्यक है कि आधार की सही जानकारी हमें हो। इसी समस्या को लेकर के आज का वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत है। इस वीडियो में हम आधार कार्ड नंबर से आधार कार्ड को डाउनलोड करना, रिसीविंग से आधार कार्ड को डाउनलोड करना बताएँगे। आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। हम एम आधार ऐप को डाउनलोड करेंगे। एम आधार ऐप को डाउनलोड करने के बाद जब आप रजिस्ट्रेशन करके अपने आधार को डालेंगे तो आपको एम आधार का रजिस्ट्रेशन डाटाबेस मिल जाएगा। जब आप डैशबोर्ड को ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं स्क्रीन कुछ इस तरीके से आएगी। पहले में डाउनलोड आधार, ये किसी भी व्यक्ति का किया जा सकता है, शर्त है ओटीपी आपको पता होना चाहिए। यूआईडी क्या है उसे वापस पाना, वेरीफाई करने के लिए आधार, ये डिफरेंट सर्विसेज हैं जो आधार से रिलेटेड आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं। इसमें हम डाउनलोड आधार पर जाएंगे, वहाँ पर हमसे पूछा जाएगा कि आप आधार रेगुलर चाहते हैं यानी पूरे नंबर चाहते हैं या मास्क आधार जिसमें एक्स एक्स करके आधार का नंबर छुपा होता है। मास्क आधार कहीं पर आधार को भेजने के लिए डाउनलोड किया जाता है। हम रेगुलर आधार को डाउनलोड करेंगे। रेगुलर आधार डाउनलोड करने पर हमारे सामने तीन ऑप्शन आएंगे। आधार नंबर से आपको आधार कार्ड यू डाउनलोड करना है, या वर्चुअल आईडी से आधार कार्ड डाउनलोड करना है, या इनरोलमेंट आईडी से डाउनलोड करना है। बच्चों की रिसीविंग हमारे पास है, आधार कार्ड बना या नहीं बना, बना है तो डाउनलोड कैसे करें, इसके लिए समस्या होने के कारण यह वीडियो आपकी हेल्प करेगा। इनरोलमेंट आईडी थर्ड नंबर को हम क्लिक करेंगे। जब हम थर्ड नंबर को क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस हमारे सामने आता है जिसमें इनरोलमेंट आईडी यूएनओ नंबर पूछा जाता है, date D D M M Y Y format पे और H H M M S S format पे टाइम। आप देखेंगे तो आपको पहले इनरोलमेंट आईडी लिखी होती है, फिर डेट मंथ ईयर लिखा होता है और फिर समय लिखा होता है। जब आप डालेंगे तो इस फॉर्मेट में कुछ डाली जाएगी, यानी पहले इनरोलमेंट आईडी, फिर आप डेट डालेंगे और फिर आप टाइम डालेंगे और दिया हुआ ओटी जो कैप्चा कोड है जो चार नंबर का होगा उसको आप डालेंगे। अगर नंबर शो नहीं करता है तो राइट साइड में ट्राई अनदर को आप क्लिक करेंगे, आपका कैप्चा कोड नंबर आपको दिख जाएगा। आप उस कैप्चा कोड नंबर को नीचे डालेंगे तो रिक्वेस्ट ओटीपी वाला स्लैब ग्रीन हो जाएगा। इससे क्लियर हो जाएगा कि हमारी ऊपर की सारी आईडी पूरी तरीके से सही फिल है। अगर आप ऊपर की आईडी सही फिल नहीं करेंगे तो रिक्वेस्ट ओटीपी नहीं आएगा। ओटीपी क्लिक करने के बाद हमें ओटीपी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर प्राप्त होगा। अगर गार्जियन का मोबाइल नंबर सही लगा है तो आपको उसके मोबाइल नंबर से ओटीपी लेके इस तरीके से फीड करना है। ओटीपी वेरीफाई करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस आपको सामने दिखेगा। यहाँ पर पासवर्ड, चूंकि downloaded Aadhaar card password protected होगा, ये ऑटो पासवर्ड क्रिएट करता है। इसमें किसी भी व्यक्ति का जिसका नाम दिया गया है उसके नाम के शुरुआत के चार अक्षर कैपिटल लेटर में और उसके ईयर के चार लेटर्स, यानी ईयर का सन पूरे उन्नीस, जैसे कि मैं आगे एग्जांपल में बताऊंगा, आप देख सकते हैं ईयर की चार डिजिट और नाम की शुरुआत की चार डिजिट कैपिटल लेटर में भरी जाएंगी, यानी पासवर्ड आठ डिजिट का होगा। ये ऑटो इनक्रिप्टेड होगा, यानी ऑटोमेट होगा। पासवर्ड आपको बनाना नहीं है। किसी भी व्यक्ति का आधार का जो नाम है उसका चार अक्षर और उसका ईयर, उसका पासवर्ड होगा। सपोज मैं राधा की बात कर रहा हूँ, राधा एक लड़की जिसका की डीओबी का ईयर 2012 है, तो आर ए डी एच चार अक्षर शुरू के राधा के नाम के और उसके ईयर के चार नंबर। जब हम 2012 लिखेंगे और डिस्प्ले पासवर्ड को आप क्लिक कर लें ताकि आप कैपिटल लेटर में लिख रहे हैं उसमें कोई गलती नहीं है, ये बात क्लियर हो जाए। जब आप डिस्प्ले पासवर्ड को बॉक्स को क्लिक कर लेंगे तो जब आप जो पासवर्ड डाल रहे हैं वो दिखाई देगा। आप जब पासवर्ड डाल करके आप ओके करेंगे तो आपको आधार मिल जाएगा। आधार की कॉपी डाउनलोड आपको पीडीएफ फॉर्मेट पे हो जाएगी। यहाँ मैंने प्राइवेसी के लिए पीडीएफ फॉर्मेट नहीं दिखाया है। Thank you for watching the video. आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। चैनल पर हम आपको शिक्षा से संबंधित विभिन्न विषयों पर अपने वीडियो प्रस्तुत करते रहेंगे। हमारे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।